असलाम अलेकूम एंड हले वरिवन तो केसे हैं आप सब मैं फिर से हाज जिरू चोटे से व्लाग के साथ होति सिंपल सब लौग हैं इसके अंदर मैं प्रसीपी बना सकते हैं अपने फैमिली को दिखना इसलिए को एन्दा तक जरुर देखना बिल्कुल भी近 विडियो पसंद तो पासल आगशित्क जरू करना तो வेंज च्कुल नहीं में टीफी नों नहीं बनाए है और सिंपल से मैंने आज न उपमा बना लिए आता क्यूंकि मेरा मन ही नेता कुछ बनाने का तो सिंपल से उपमा बनाकर वही खा लिया हमने, चाय नच्टा हमारे हो चुका है, मैंना कीचन टॉप साप कर रही हूं, रोज कर रूडीन ही होता है मेरा रोज कर रोज में साफ करती हूं नाष्टा होने के बाद एक गहंटे बाद में पानी पीती हूं तब तक में पानी नहीं पीती हूं कभी कभेना पानी पीना भूल साप पाने के बादת पानी पीती हुँ पानी पिने के बाद करें के लग गये हुना और अंटेना बर्थन करके चले तो उनके जगे पर सटकरदीनल आजने होसी किटे शापर लारा हूं शाप थी थीए उसक भी फेर पहट प्र शादा तबनाने मेन इस जण allora शेंफों को तो मैं आज क्या करूंगी दूपेर में बनाऊंगी चिकन करी और साथ में घीर आइस बनाएंगे और जुनान के साथ खाएंगे यह हमारा प्लैन है मैं खाना बनाने में लगी तो मेरे मिनाज आकर कहने लगी मैं भी थोड़ा सा मदद कर देती हूं आपकी मिनाज को बेना खाना बनाने बहुत ज्यादा शोक है तो कभी-कभी ऐसे बीच-बीच में आ करें मेरी मदद कर देती हैं मगर चोटे-मोटे काम वो करती है रोज करोज वगर किचन काम में ज्यादा नहीं लगाती हूँ क्यूंके चीटे उड़ते रहते हैं वो ज्यादा आता नहीं उसको किचन का काम तो चटका लगने का डर रहता है इसलिए मैं ज्यादा नहीं लगाती हूँ तो आज है वो ही बना रही है मैं दाल रही हूं मसाले मसालों में मैंने लिया है लाल मिर्ची पौडर, धनिया पौडर, हल्दी पौडर, जीरा पौडर और गर्ण मसाला पौडर और टेस्ट के सबसे नमक दाल दिया है मैंने पैस दाल होने के बाद आने सकंदे टेमेट टो पेष्ट और हरा दन्या के पेष्ट दाल दिया आता अब मसाले दाल कर अच्छी से भुनाई कर लेना है जब से मैं हैं पर आया हूँ ना मुझे अडेटिंग करने के लिए टायम ही नहीं मिलता है जब ही मैं अडेटिंग करने के लिए बैठती हूँ ना तो गाड़ियों के आवाज भार लोगों के आवाज बहुत जादा आती है इसलिए मैं बहुत जादा डिश्टफ हो जाती हू इसले मेरे वीडियो देर से आ रही है तो इन्शाला नए घर में हो जाएंगे तो इन्शाले यह भी प्रप्लम खतम हो जाएंगे देखते हैं क्या होगा तो यहाँ पे मैंने दाल दिया 2 चमच अधर लसन का पेष्ट और 2-3 चमच मैंने हाँ ध्ही दाल दिया है सारे मसाले दालने बाद अच्छे से भुनाई करके उसके अंदर दाल देंगे चिकन एक किलो चिकन ले आता मैंने तो उसको अच्छे से भुन लेंगे मसाले के अंदर मेर मिना जन्या लेप्ट हैंडड है तो नूरेन बेने लेप्ट हैंड से ही लिखती है तो मुझे भी लगता है अबदुला भी लेप्टी होगा क्योंकि आफ लेप्ट हैंड से ही खाना काता है जो भी चीज देना तो लेप्ट हैंड यए आगे होता है मैं बार बार कोशिश करती हूँ रेट हैंड में देने मगर हैं वो नहीं सुनता है से बीबी जना भी रैट हैंड यूज करती है तो पता नहीं क्यों मेरे बज़े ना तीनों ही लेप्टी हो रहे हैं इंशाला मैं आदत तोड़ने के कोशिश करूँगे अब दिलाव की क्योंकि अभी छोटा है ना वो बदल जाएगी इसके आदत तो मिनाज और नुरेन का मैं कुछ नहीं कर सकते हैं मैंने बहुत कोशिश किया मगर लेप्ट हैंड ही ज्यादा यूज करते हैं पता नहीं क्यों तो अब यहां पर दीके मैंने मटका लेकर आया था और उसके उपर थोड़ा सा कपड़ा लपट कर बार बार गिला करेंगे तो एकदम ठंडा पानी हो जा यहां ठंडा पानी बार-बार पीरने का मन करता है उसलिए मैंने मटका लेकर आया है और चिखन के अच्छी से बुराई करने बद उसमें दाल दे आमेने पानी और पानी दाल करें चिकन पकने के लिग रख दूंगी और सात्म में बनाओंगी गीर आइस बनाओंगी क्या ज और क्याज पुलारणाई मैं आख van ऐसानुल अभर रोहे हैं कुकी पतीये여 अंवालाँ यजिया टि지ना यहां और अंभानता पोड़ से दावी नवच्गки फस्के अड़े क्रीक जाओंगी इसे चीले होनी वले करें सेथे अभरल तुमकी vaccinja प्राइब की लिए प्लेस्टिक लिए नग्यां के डिए ना यारी लेना है अपने थी लेकर देंगी है हैं तो आपको रस भी जादा निकलेगा और ज्यादा दिन तक श्टोर हो जाएगा है इसके अंधर अच्छे सेड करेंगे लिपुको वेसे बैना गर्म्यू दिखें में और ऐसे श्टोर करके रख देना ज्यादा दिन तक चलेंगे अब रमजान के महने में रोज हमार घर मेरे लिम्बू पानी बनता है तो यह बेस्ट आप्षेन है इसे श्टोर करके रखने के लिए और इसके अंदर एक लिम्बू नहीं बैट रहा था तो कट करके दाल दिया है अब हम क्या करेंगे इसके अंदर दाल देंगे पानी पानी के अंदर लिम्बू आच्छे से डुबना चाहिए उतना पानी दाल देना है हमें और इना पानी हमें रोज कर रोज चेंज करना है डेली से पानी चेंज करेंगे तो लिम्बू आच्छे रहेंगे वरना खराब ह जाएंगे सड़कर तो इस बात का आप खास ध्यान रखना रोज कर रोज पानी चेंज करना आच्छे से ना पैक करके रख दीजे फ्रीज में इस टीप को ज़रू फॉलो करें और बढ़ते अगले रेसीपी की तरफ जो मैंने आपको बताया तर न अच्छी रेसीपी शेयर कर लूँगी एकदम टेस्टे और हेल्दी रेसीपी बनती है रमजान आ रहा है तो इवतार में जरूर ट्राय करना बहुती ज़्यादा पसंद आएगा आपको और आपकी फैमिली को तो अच्छे से ना मैंने गाजर को कदूपस कर लिया है अब गाजर को दाल देंगे एक बा सकतागोई और कि मेरे पास नहीं था तो इस लिए मैने स्कीब कर दिया है इसका सब्जी है ज़यों, इसलिए बहुती है घल्दी कजर के अंदर और इस अध मेना हरा धन्या भी कट करके दाल करें और इसके अंदर दाल देंगे कुछ मसाले उसके ले मैंने हैठ लाया टेश के साब से नमक लाल मिर्ची पाऊडर्र खेIRाप अघौर के लिए जादा मसाले नहीं दालतें फिर भी जबरदस रेसीपी बंती है क्यूंकर इसकंदर सबजियों का टेस्ट जबरदस आता है सभी मसाले दालने बद हलका समय मिक्स कर लूगी सभी मसालों को मैंने अच्छी से मिक्स कर लिया है सबजों में और साथ में दाल देंगे आलू जो मैंने कदू कस करके रखाता आप चाहते हो सबजों के साथ ही आलू को दाल सकते हो मैंना थोड़ा सा स्लाइस में रखना चाहती थी इसलिए नहीं दाला है आलू को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और फीलिंग को थोड़ा रखते हैं साइड में और मैंने आपी लेया है आटा ग्योंग काटा लेया मैंने रात को रोटियां बनाया था तो बज गई थी तो मै रोटि को ज्यादा बड़ी भी नहीं ऎए और ज्यादा चोटी भी नहीं ब नई बनाना है मै नहीं नमक दाल गुंद लिया था रोटिके ल्याकर बनाने के बाद पर श्ट्रेपिग फळा दूंगे इसा और श्टपिंग पहलाने के बाद इसके उपर ना थोड़ा सा घ्योंगाटा छिडग दूगी इससे क्या होता है रोल करने के लिए हमें आसानी होती है तो हलके से नेक तरब से मुटाते वे इससे रोल करते करते चप्टा करना है हमें गोल नहीं करना है रोल करते हुए हम यसे फैक कर लेना है चऱंग को और कीनारों को थोड़ा सदबा देंगे बना लेना है बिल्कुल इसी तरह में द्सरा भी बना लोगी मेरे पास दो रोट सबजें ंतर फ्रीज में रह दूए फिर मैं दूसरे दिन टाइम में लेंगे तो फिर बनाऊंगी तो ऐसे मैंने दूसरा भी तायर कर लिया है अब हम क्या करेंगे इन रोलों को ना एक स्टील के प्लेट में निकाल लेंगे और मैंने या पेना कड़ाई के अंदर थोड़ा सा पानी बॉयल होने के लिए रखतीया है अच्छी से बॉयल हो चुका है पानी और उसके उपर रख देंगे ये प्लेट 10-15 मिनिट तक हमें ढख कर पकने देना है और 15 मिनिट के बाद देखे अच्छी से पक चुका है और अंदर हमने जो भी स्टपिंग के है ना सबजियों का वो भी अच्छी से पक चुके है अब हम क्या करेंगे इस प्लेट को ना फ्रीज में रख देंगे तो इस बात का खास ध्यान रखना आप देख सकते हैं सबजियों भी अच्छी से पक चुके हैं और उपर से जो आटा हमने श्टपिंग किया है वो आटा भी अच्छी से पक चुका है और मैंने हैपी लाए एक पैन पैन को थोड़ा सा गरम कर लिया है और इसकंदर दाल देंगे सेलो फ्राइ करने के लिए तेल हमें सेलो फ्राइ करना है बीग फ्राइ नहीं करना है अगर आप डाइटिंग कर रहे हो ना तो बिना फ्राइ के यह भी खा सकते हैं ऐसे ही बहुत ही टेस्टी लगता है हलका सा तेल गरम होने के बाद इसके अंदर दाल देंगे वेजिटेबल रोल्स आप देशकते कितने जबरदस बने है इसके उपरन एकदम जबरदस कलर आएगा जब हम इसको हलका सा फ्राइ करेंगे तो और टेस्ट भी जबरदस आएगा सबजियां और घ्यों काटा अच्छी से पहले से पक चुका है सिर्फ हम हलका सा क्रंचिनेस लाने के लिए इसे सेलो फ्राइ करेंगे और इनको पकने के लिए टायम नहीं लगता है एक देर सेकेंड के अंदर ही आच्छी सा कलर आ जाता है इसे ना पलट पलट कर आच्छी से पका लीजें हलका सा ब्राउन होने तक आप दे सकते जबरदस कलर आया है ऐसा ही हमें चाहिए कलर जितना यह देखने में टेस्टी लग रहे है न उतने खाने में भी टेस्टी होते हैं एक बार ज़रू ट्राइ करके देखना हमारा लंच तायर हो चुका है गर्मा गरम सहो करते हैं और दस्ताखान लग चुका है आप याज जाई हमारा गर पर खाने के लिए तो फ्रेंट यह ताज कवलाओं और आज की रेसिपी मुझे पूरी उमिदा आपको ज़रू पसंद आई होगी और आज की रेसिपी ज़रू ट्राइ करके देखना बहुत ही जबर्दस टेश्टी लगती है तो फिर मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक ले अपना खयाल रखिए मुझे दूआ में रखिए याद अला हाफीस